यूपी में पहले चरण की वोटिंग में सिर्फ एक दिन बाकी है। कल पश्चिम यूपी के 11 जिलों की अट्ठावन सीटों पर वोटिंग होनी है, लेकिन इससे पहले लखनऊ की दौड़ ने एक और दिलचस्प मोड़ ले लिया है। अब लड़ाई लोकप्रिय नारों से मुफ्त वाले वादों पर आ गई है। कल बीजेपी और समाजवादी पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में मुफ्त वाले वादों की झड़ी लगा दी, तो आज कांग्रेस ने वोटिंग से सिर्फ एक दिन पहले नहले पर दहला जड़ने की कोशिश की है। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने लखनऊ में उन्नति विधान के नाम से कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी किया है। प्रियंका गांधी ने कहा कि हमने डेढ़ साल से कोशिश की यूपी के कोने-कोने में जाएं, लोगों से चर्चा करें। साथ ही बीजेपी पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि दूसरी पार्टी की तरह हमने अन्य पार्टी के सुझाव अपने घोषणा पत्र में नहीं डाले। हमने संघर्ष किया, लेकिन जनता के संघर्ष के मुकाबले कुछ नहीं। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने वादा किया है कि सरकार बनने पर 10 दिन में किसानों का पूरा कर्ज माफ होगा। उन्होंने दावा किया कि छत्तीसगढ़ में शपथ लेने के तीन घंटे बाद ही कर्ज माफ किया गया था। साथ ही उन्होंने कहा कि 2500 में गेहूं धान, 400 में गन्ना और बिजली बिल हाफ किया जाएगा। कोरोना काल में जो आर्थिक रूप से प्रभावित हुए हैं उनको पच्चीस हजार रुपये की आर्थिक मदद की जाएगी। इतना ही नहीं, प्रियंका ने कहा कि 20 लाख रोजगार के लिए पूरा खाका तैयार किया गया है। 12 लाख तो पद पहले से ही खाली है जो बीजेपी ने नहीं भरे हैं। ये 12 लाख भरेंगे और 8 लाख रोजगार पैदा करेंगे। सरकारी नौकरी में महिला आरक्षण और 10 लाख तक इलाज मुफ्त होगा। उन्होंने कहा कि आवारा पशु की समस्या दूर करेंगे और प्रभावितों को 3000 की मदद भी देंगे। गोधन न्याय योजना में दो रुपए किलो गोबर खरीदेंगे। वहीं मैनिफेस्टो कमेटी के चेयरमैन सलमान खुर्शीद ने कहा कि ये हमारा तीसरा घोषणा पत्र है। पहले महिलाओं और युवाओं को लेकर विशेष घोषणा पत्र जारी किया था। इस तीसरे घोषणा पत्र में सब विस्तार से है। घोषणा पत्र सभी पार्टियां निकालती हैं, लेकिन हमारा प्रयास रहता है कि ये घर बैठकर न बनाएं। इस बार प्रियंका गांधी के निर्देश पर लोगों के बीच गए, सभी जिलों में जाकर अलग-अलग समूहों के लोगों से बातचीत की। उन्होंने कहा कि किसान, श्रमिक, नौजवान, महिला, एनजीओ सभी समूह से बात की। दो बार कोरोना का भी सामना करना पड़ा, इसकी वजह से जहां जाना संभव नहीं हुआ उनसे डिजिटली बात की गई। एक लाख से अधिक लोगों तक हम पहुंचे, फिर ये जन घोषणा पत्र जारी कर रहे हैं। Desk report, DK news.